दोस्तो इसी वीडियो के माध्यम से मंडे को 18,000 लेबूल ब्रेक होगा या नहीं उसके बारे में डीटेल्स पर लॉजिक के साथ बात करने के लिए जा रहे हैं दोस्तो step by step हम एक ही करके लॉजिक के बारे में बात करेंगे उससे पहले देखो काफी ज्यादा मेनत लग रहा है आपके सामने ये वीडियो लाने के लिए दोस्तो अगर पहली बार वीडियो को देख रहे हो चानल के नीचे जो सब्सक्राइब बटन है सब्सक्राइब बटन से आप लोग को काफी अच्छा कासा नॉलेज अगर मिल रहा है वीडियो को लाइक चरूर करना और दोस्तो टेक्निकाल आनलेसिस सिखने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा चलिए step by step टेक्निकाल आनलेसिस करके market का moment के बारे में details पर जानते हैं देखे दोस्तो यहा double top किसको बोलते हैं अगर मार्केट किसी लेबल से नीचे की तरफ आया है और फिर दुबारा उसी लेबल के आसपास आ जाता है तो उसी लेबल को हम basically double top का लेबल बोलते हैं और double top लेबल के आसपास market आने के बाद अगर हमको selling का pressure देखने के लिए मिलता है selling का candlestick pattern देखने के लिए मिलता है तो उसी लेबल से ज्यादा तर चांस रहता है कि मार्केट वापस नीचे की तरफ आ जाएगा तो देखे दोस्तों अभी मार्केट एक double top लेबल के आसपास आने के बाद 18,250 लेबल से हमको selling pressure देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों काल वीडियो पे हम बात क कर रहे थे अगर मार्केट ये डे हाई लेबल को ब्रेक करके ऊपर की तरफ आ जाएगा तो इस पे positive momentum देखने के लिए मिलेगा और मार्केट कंटीनिव आफसाइट ट्रेंड पे चला जाएगा लेकिन अगर मार्केट पे selling pressure देखने के लिए मिलता है और previous trading day का हाई से नीच पाटन की बात करोगे दोस्तों double candlestick पाटन की साफ से यहां पे almost एक bearish haramika pattern form करने के साथ single candlestick पाटन की साफ से यहां पे देखो shooting star pattern हमको देखने के लिए मिल रहा है तो ये candlestick पाटन की साफ से हमको ये सिखने के लिए मिल रहा है कि मार्केट इस सी level से नीचे की तरफ जा आता है मार्केट के उपर strength कितना है कितरा ज्यादा नीचे तक जा पाएगा 18,000 level को क्या ये break करके नीचे आ पाएगा क्योंकि देखो lower level के आसपस अगर आप देखोगे immediate जो support का level है strong support level इसको 18,000 level के आसपस मिलीगा क्योंकि एक psychology का level है और आज जो selling pressure arm को देखने के लिए मि करने के साथ volume को भी earn करके रखा है दोस्तो market अगर नीचे की तरफ जाता है या उपर की तरफ जाता है अगर उस पे proper strength देखने के लिए मिल जाता है तो उसी direction पे और तेजी से हमको movement देखने के लिए मिल जाता है और देखे ये level के आसपास double candlestick pattern पे याँपे various harami pattern form करने के स level से double top level से market नीचे आने के साथ उस पे proper strength के साथ selling आ रहा है वो सबसे ज्यादा important है इसलिए ज्यादातर scenario यहां पे बन रहा है काल इसी level से market और ज्यादा नीची की तरफ momentum दिखाएगा दोस्तों अगर market नीची की तरफ जाता है कितना नीची की तरफ जाएगा तो उसके बार market का जो overall strength है overall strength daily candlestick pattern कि साथ से 150 level के आसपास यहां पे दीख रहा है तो अगर market इसी level से नीची की तरफ जाता है on and average 150 point के आसपास market नीची की तरफ जाएगा तो देखो market का closing 18,070 level के आसपास हुआ है तो इसी level से अगर नीची की तरफ आता है on and average 150 point मतलब 17,900 level के आसपास हम सकते हैं तो दोस्तों अगर आप छोटे time frame पे देखोगे intraday point of view से देखोगे तो कितना point का minimum momentum होना चाहिए तो दोस्तों intraday के लिए मैंने 30 minute के candlestick pattern open किया है और 30 minute के candlestick pattern की साफ से 40 point के आसपास हमको 80R के value दिखा रहा है तो जितना 80R के value दिखा रहेगा उस पे हमको 1.5 multiply करना है 1.5 multiply करने के बाद और result आ रहा है तो 1.5 multiply करने के बाद जो value आ रहा है उस पे generally हम double target लेके जा सकते हैं तो on and average market 110 point नीचे की तरफ आने की signal दे रहा है क्योंकि proper strength के साथ average true range जो बता रहा है minimum on and average हमको 110 point के आसपास downside direction पे selling देखने के लिए मिल सकता है और चाली दोस्तों market GC level के आसपास trade कर रहा है वो एक support या resistance का level है उसके बारे में और थोड़ा deeply जान लेते हैं देखे दोस्तों यहां पे मैंने फीवोनासी retracement level को भी आड़ करके रखा है और फीवोनासी retracement level की इसाफ से देखो market clear cut 61.8% retracement level के आसपास आके अभी काम कर रहा और दोस्तों 61.8% retracement level को golden फीवोनासी रेशियो का level भी बोलते हैं अगर market नीचे से उपर या उपर से नीचे की तरह आ रहा है और 61.8% retracement level के आसपास अगर आके पहुंच जाता है उसी level से generally trend change हो जाता है तो अभी देखे मार्केट 61.8% retracement level के आसपास पहुंचने के बाद लिए मिल रहा है और market ये level के आसपास आके पहुंचने के बाद इस पे हमको selling candlestick pattern देखने के लिए मिल रहा है इसलिए दोस्तों ज्यादा तरचांसे ये level के आसपास market पे हमको selling pressure देखने के लिए मिल जाएगा क्योंकि हम wait कर रहे थे अगर market 18,250 level से उपर की तरह सुस्टेन कर लेता तो 18,500 के तरह फिर momentum हमको देखने के लिए मिल जाता लेकिन ये 61.8% retracement level के आसपास आने के बाद इसी level से हमको resistance देखने के लिए मिल रहा है तो ये level से अगर retracement आता है हमको market 18,850 level के आसपास minimum देखने के लिए मिलेगा तो ये level से market 18,050 का जो level है ये 50% retracement level के आसप तो जेनरली ये लेविल के आसपस आने के बाद फिर दुबारा हमको बाइउं देखने के लिए मिल सकता है। तो अभी जिसी टाइप ऑफ मोमेंटम देखने के लिए मिल रहा है इसी लेविल से जादा तर चांसे हमको सेलिंग प्रेसर ही देखने के लिए मिलेगा। और दोस्तों सेलिंग प्रेसर के लिए मैंने और एक कॉनफर्मेशन आप लोगों के साथ स्यार कर देता हूँ। देखे दोस्तों हम कुछ दिनों से आप लोगों को बता रहे थे कि 15 मिलिट केंडल स्टिक पार्टन के हिसाब से मार्केट ये ट्रेंड लाइन के ऊपर जेनराली ट्रेड कर रहा था। वो एक सपोर्ट का लेवल है 18,050, 18,070 लेवल के आजपास तो ये रेक्टांगल को ब्रेक करके मार्केट नीचे की तरफ आएगा तो देखो नेक्स जो सपोर्ट का लेवल है ये स्विंग लोग के इसाफ से हमको 17,900 लेवल के आजपास देखने के लिए मिल रहा है तो फि मिनिमाम डाउनसाइड डिरेक्शन पर मोमेंटम हमको देखने के लिए मिल सकता है तो दोस्तों ये क्लियर कट सिग्नाल बन रहा है मार्केट उपर लेवल से नीचे की तरफ मोमेंटम दिखाएगा इसलिए उसके हिसाफ से आपको आपकी ट्रेट प्लान करना पड़ेगा ल